अस्सलाम वालेकुम। आज का जो मेरा टॉपिक है, हम डिस्कस करने जा रहे हैं it's about the atmospheric aerosol. Atmospheric aerosol. Atmospheric aerosol अब हमारे पास क्या होता है? हम इसको, हम अगर इसको डिफ़ाइन करें तो हम कहते हैं कि सस्पेंशन ऑफ सॉलिड और लिक्विड पार्टिकल्स या कह लें ड्रॉपलेट्स इन द एयर, उसको हम कहते हैं इज़ कॉल्ड एटमॉस्फेरिक एरोसोल। हमने क्या कहा? सस्पेंशन होता है, किसका सस्पेंशन होता है? सॉलिड और लिक्विड ड्रॉपलेट्स का या लिक्विड पार्ट लिक्विड ड्रॉपलेट्स का इन द एयर। अब ये क्या चीज़ है? हम कहते हैं हमारे पास, इसको एक दफ़ा मैं आपको एग्जांपल के तौर पे अगर सेपरेट से समझाऊँ, एक हमारे पास परफ्यूम बॉटल है, ठीक है, उसके अंदर क्या होती है, एयर तो ऑलरेडी होती है, मतलब उसके अंदर फील होती है, लेकिन उसके साथ साथ हम उसके अंदर कुछ लिक्विड के ड्रॉपलेट्स भी डाल देते हैं। इस तरह से वो उसका एक क्या बन जाता है, सस्पेंशन बन जाता है। इस सस्पेंशन को हम बोलते हैं कि ये हमारे पास क्या है, एरोसोल है। अब ये हमारे पास एक एरोसोल है। अब क्या होता है, हमारे अगर एटमॉस्फेरिक एरोसोल की बात की जाए तो हम कहते हैं कि हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसके अंदर हवा तो ऑलरेडी है ही है, पर क्या होता है कुछ टीनी पार्टिकल्स मिल जाते हैं, वो पार्टिकल्स में भी सॉलिड हो सकते हैं या वो लिक्विड भी हो सकते हैं। जब वो मिल जाते हैं तो वो एक सस्पेंशन बना देते हैं। उस सस्पेंशन को हम बोलते हैं कि वो हमारे पास क्या बन गया, एटमॉस्फेरिक एरोसोल बन गया। यहाँ से हमारी जो कह लें कि इसकी डिफाइन थी वो क्लियर हो चुकी है। अब इसका एक सेकंड नेम है एटमॉस्फेरिक एरोसोल्स का, विच इज़ पीएम। अब पीएम क्या होता है? पीएम कहते हैं पार्टिकुलेट मैटर का, पार्टिकुलेट मैटर। और मैटर मैंने आपको बताया है वो कोई भी हो सकता है, it may be solid particle matter और इट मे बी लिक्विड, वो सॉलिड भी हो सकता है और लिक्विड भी हो सकता है। अब हमारे पास एटमॉस्फेरिक एरोसोल जो होते हैं, हम कहते हैं कुछ ज़्यादातर जो होते हैं इसके नेचुरल सोर्सेज जो हैं इन पार्टिकल्स के या इन मैटर्स के, वो उसमें क्या आता है, फर्स्ट ऑफ ऑल कह लें कि हमारे पास डस्ट आ जाती है, वोल्केनिक्स आ जाते हैं, ये सब क्या आते हैं इसमें एटमॉस्फेरिक एरोसोल बनाने का ज़रिया है नेचुरल फिनोमेना में, ठीक है। यानी डस्ट के जो पार्टिकल्स हैं, मट्टी है, ज़रात है, ये सब हवा में मिलते हैं और मिल के क्या बना देते हैं, एटमॉस्फेरिक एरोसोल्स ये बना देते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट अगर हम देखें तो हम कहते हैं कि इनका जो साइज़ होता है इन पार्टिकल्स की जिनकी हम बात कर रहे हैं, इनका साइज़ डिफरेंट होता है, इनके साइज़ की एक रेंज होती है। अगर साइज़ रेंज की बात करें तो हम कहते हैं इसका साइज़ जो होता है वो फ्यू नैनोमीटर से लेके कुछ माइक्रोमीटर्स तक होता है, फ्यू नैनोमीटर से लेके माइक्रोमीटर्स तक। ये माइक्रोमीटर का साइन है ये वाला, ठीक है, ये इसके साइज़ की हमने बात की। अब जो पार्टिकल्स हैं उन्होंने कहा है कि ये पार्टिकल्स अब इनको देखा जाए कि ये आते कहाँ से एटमॉस्फेयर में, तो हम कहेंगे कि ये पार्टिकल्स जो हैं डायरेक्टली एमिटेड होते हैं एटमॉस्फेयर में by oxidation of some gases. जब हम कुछ गैसेस की ऑक्सीडेशन करवाते हैं, वो गैसेस कौन सी हो सकती हैं? Let's suppose के जैसे सल्फ़र डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, और उसके साथ साथ अगर हम कोई भी कह लें कि हमारे पास ऑर्गेनिक वोलाटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, उन सब की जब हम ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो उसके रिज़ल्ट में हमारे पास वो पार्टिकल्स एमिटेड होते हैं, और वो पार्टिकल्स क्या होते हैं, जाके एटमॉस्फेयर में आ, आ, मिल जाते हैं और वो क्या बनाते हैं, atmospheric aerosol का ज़रिया बनते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इनकी नेचर की बात करते हैं कि ये जो पार्टिकल्स हैं या जो एरोसोल्स हैं, बेसिकली इनकी एरोसोल्स टू टाइप्स हैं। कितनी टाइप्स हैं? Two types, first one, second one. अब किस तरह से हैं ये टाइप्स, किस बेस पे हैं? ये बेस करती हैं पार्टिकल्स पे कि पार्टिकल्स जो हैं ये प्राइमरी हैं या सेकेंडरी हैं, मतलब ये नेचुरल फिनोमने से आए हैं या खुद हमारे तरीक़ेकार, हमारे रहमो करम से ही बने हैं। तो इस बेस पे हमने कहा कि कुछ नेचुरल भी हो सकते हैं और कुछ जो होते हैं वो हमारे पास एंथ्रोपोजेनिक भी हो सकते हैं। एंथ्रोपोजेनिक क्या होता है इसका भी मैं आपको बताऊंगी। एंथ्रोपोजेनिक, अब नेचुरल जो हैं वो तो नेचुरल फिनोमेना से हम कहते हैं कि कुदरती तौर पे जो पार्टिकल्स आसमान में या कह लें हमारी आबो हवा में हैं वो तो हो गए नेचुरल फिनोमेना के ज़रिए। उसमें हम एग्जांपल ले लेते हैं, मैंने आपको पहले बताया था यहाँ पे ये वाले कि जैसे फोग हो गई, मिस्ट होगी, डस्ट होगी, ये सब क्या है, नेचुरल है। और इनका जो साइज़ होता है वो four to five time larger होता है इनकी निस्बत, ठीक है। इनका साइज़ जो होता है वो four to five time larger होता है एज़ कंपेयर टू एंथ्रोपोजेनिक। अब एंथ्रोपोजेनिक जो है ये क्या है, ह्यूमन मेड। ह्यूमन मेड से मुराद कि जो हमने खुद से हमारे रहमो करम से बने हैं, हमने बनाए हैं, वो क्या कैसे हो सकता है? Let suppose हम कहते हैं स्मोक, धुआं। धुएं के अंदर क्या होता है, कुछ ज़रात होते हैं। उसके अलावा हम कह लें डस्ट पार्टिकल्स। जब हम लोग मूवमेंट करते हैं, let's suppose कि हम लोग गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं, वन कार ड्राइव कर रहे हैं, अगर हम उसको स्पीडली चलाते हैं तो उसके पीछे घट्टा उड़ेगा, ठीक है। उसके अंदर बहुत से डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, वो पार्टिकल्स जाके एटमॉस्फेयर में मिलते हैं और उसकी वजह से atmospheric aerosol का काज कर, करते हैं, वजह बनते हैं। ये हमने टू टाइप्स पढ़ ली इसकी। ये हमने इसकी टू टाइप्स पढ़ ली on the basis of particles की नेचर, नेचर ऑफ पार्टिकल्स कि वो नेचुरल है या एंथ्रोपोजेनिक है, ठीक है। यहाँ तक हमारा एरोसोल। अब नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारा जो इसमें पॉइंट आता है वो क्या है कि इफ़ेक्ट क्या होता है, effect of atmospheric aerosol, atmospheric Aerosol on human health. हमारी सेहत पे इसका क्या असर होता है एटमॉस्फेरिक एरोसोल का? एटमॉस्फेरिक में हम अगर आजकल की नेचुरल लाइफ में देख लें तो हमें पता है कि हमारे पास आती है आजकल जो सबसे ज़्यादा चीज़ फैली हुई है वो क्या है? स्मोक। स्मोक जो है वो भी एक कह लें एटमॉस्फेरिक एरोसोल का ही नतीजा है। अब हमें इसके नुकसानात का भी पता है कि इसकी वजह से क्या क्या प्रॉब्लम्स होते हैं, ठीक है। अब पहली बात हम कहते हैं कि हमारे एयर के अंदर क्या होते हैं, पोल्यूटेंट्स मिले होते हैं, बहुत से जहरीले पोल्यूटेंट्स भी होते हैं और कुछ तो बहुत ज़्यादा एसिडिक होते हैं। ये एसिडिक पोल्यूटेंट्स जो होते हैं ये क्या करते हैं, हमारी जो भी बिल्डिंग्स हैं उनको पूरी तरह से तबाह कर देते हैं। उसके बाद हमारा एक्वेटिक सिस्टम जो है, एक्वेटिक इकोसिस्टम, पानी में जब मिलते हैं ये पोल्यूटेंट्स तो ये टोटली उनको एंड कर देते हैं। उसके बाद अगर हमारी बात करें तो ये बहुत हमारे, हम जब सांस लेते हैं इस पोल्यूटेंट एयर में तो ये एसिडिक पोल्यूट जो पोल्यूटेंट्स हैं ये हमारे लंग्स में जाते हैं, जिसकी वजह से हमें ब्रीथिंग प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ती है। तो हमने बात की कुछ, पहले हमने स्मोक को नहीं, हमने पहले बात की है एसिडिक पोल्यूटेंट्स की। हमने कहा ये एसिडिक पोल्यूटेंट्स जब हमने कहा कि ये एटमॉस्फेयर में जाते हैं, ये रेन वाटर के साथ मिलते हैं, जब रेन वाटर के साथ ये मिलते हैं, जब वो रेन होती है तो वो कौन सी रेन होगी, वो होगी हमारे पास, वो हमारी एसिडिक रेन होगी, ठीक है। ये एसिडिक रेन जब एक्वेटिक के साथ, एक्वेटिक लाइफ के साथ जाएगी या उनके साथ मिलेगी तो ये उनको क्या कर देगी, जिसकी वजह से वो क्या हो जाएंगे, डाई हो जाएंगे टोटली। इसी तरह जब ये बिल्डिंग्स के ऊपर जाएगी हमारी, तो बिल्डिंग्स को भी क्या कर देगी, टोटली तबाह कर देगी, डिस्ट्रक्ट कर देगी। ये था पोल्यूटेंट लाइफ के ऊपर, ये बिल्डिंग्स वगैरह के ऊपर। और अगर हमारी बात करें, अगर हम इनको इनहेल करते हैं तो जब इनहेल करेंगे तो उससे क्या होगा, हमें ब्रीथिंग प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, ब्रीथिंग प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ेगी। अच्छा, अगर हम हम बात करें स्मोक की, स्मोक जो है ये भी क्या है, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे डेंजरस किस्म के केमिकल्स होते हैं जिन जो हमारी आइज़ पे इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा करते हैं। आइज़ इफ़ेक्ट मतलब अगर हम स्मोक के अंदर हम चल रहे हैं ना ड्यूरिंग स्मोक, तो हमारी आइज़ पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होगा, हमें जलन महसूस होती है। उसके बाद अगर हम इसको इनहेल कर लेते हैं, जब इनहेल करते हैं तो हमें क्या होगा, उससे हमें ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो सकती है, हमें लंग्स प्रॉब्लम हो सकती है। ये स्मोक के नुकसान थे। अगर हम बात करें अब नेक्स्ट एयर पोल्यूशन की, तो एयर पोल्यूशन की एक बहुत लंबी स्टोरी है मतलब कि ये काफ़ी लंबी है। हम कहते हैं कि थर्टीन सेंचुरी से लेके आलमोस्ट ट्वेंटी सेंचुरी तक ना इसको एयर पोल्यूशन पे बहुत ज़्यादा वर्क किया गया और इसका बहुत ज़्यादा कहने की इंक्रीज़ हुई है। अब एयर पोल्यूशन जो है ये किसके साथ एसोसिएट करती है? तो एयर पोल्यूशन एसोसिएट है मेनली जिसके साथ एसोसिएट है वो है with sulphur oxide. Sulphur oxide gases के साथ और उसके साथ साथ सूट, ठीक है, जो वो होती है बच जाती है ना धुआं वगैरह जलाने से जो सवा बचती है उसको सूट बोलते हैं। तो जो एयर पोल्यूशन के मेन दो वजह हैं जिसके साथ वो जुड़ी है वो ये है, एक तो ये और दूसरी ये सोट, ठीक है, इनके साथ जुड़ी हुई है। अब ये इस टाइप की जो पोल्यूशन होती है एयर पोल्यूशन जिसके अंदर ये दो चीज़ें होती हैं, उस पोल्यूशन को हम कहते हैं कि वो हमारे पास है लंदन स्मोक। ये इसकी वजह से जो पोल्यूशन बनती है उस स्मोक को हम बोलते हैं वो क्या है, लंदन स्मोक है। अब लंदन स्मोक क्यों कहते हैं, उसकी मेन रीज़न ये है क्योंकि तकरीबन दिसंबर 1952 के अंदर, दिसंबर 1952 जब था, ये लंदन स्मोक इस एरिया में, लंदन में क्या था, बहुत हाई लेवल पे सीवियर कंडीशन में वहाँ पे हो गई थी, जिसकी वजह से आलमोस्ट काफ़ी लोगों की डेथ हुई थी। आलमोस्ट कह लें फोर थाउजेंड पीपल जो थे उस टाइम मर चुके थे due to this London smog, ठीक है। इसको लंदन भी इसीलिए कहा गया क्योंकि लंदन में सबसे ज़्यादा सीवियर कंडीशन पे हुई थी, इसलिए हमने इसको लंदन स्मोक का नाम दिया। इसके बाद हमने फोटोकेमिकल एयर पोल्यूशन पढ़ी है, जो कि लॉस एंजल एक एरिया था, लॉस अभी भी है बल्कि लॉस एंजल्स एरिया, वहाँ पे एक स्मोक फैली थी या कह लें पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन थी, जिसको हम उन्होंने कहा था कि ये फोटोकेमिकल एयर पोल्यूशन है। और वो एयर पोल्यूशन क्यों थी, वो सिर्फ़ और सिर्फ किसकी वजह से, किसकी वजह से थी, हाई कंसंट्रेशन ऑफ ओजोन। उसमें ओजोन की बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन थी, हाई कंसंट्रेशन ऑफ ओजोन, जिसकी वजह से वो फोटोकेमिकल डिजीज़, और उसके भी बहुत सारे वर्ल्ड वाइड रेंज पे यानी कह लें लार्ज स्केल पे हेल्थ इश्यूज फेस करने को मिले थे। अच्छा जी, अब इसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं। अच्छा, जो हमारा अब नेक्स्ट है वो हमने पढ़ना है, इफ़ेक्ट पढ़ना है एटमॉस्फेरिक एरोसोल का ऑन क्लाइमेट पे, कि क्लाइमेट के ऊपर हमारा ये जो एटमॉस्फेरिक एरोसोल है इसका क्या इफ़ेक्ट है, ठीक है, क्लाइमेट कैसे चेंज होता है ड्यू टू एटमॉस्फेरिक एरोसोल। इसकी बात करें तो हमारे पास हमारा जो एटमॉस्फेयर है इसके अंदर दो तरह के पार्टिकल्स होते हैं। कुछ पार्टिकल्स जो होते हैं वो ब्राइट कलर होते हैं और ट्रांसलूसेंट पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। कुछ पार्टिकल्स जो होते हैं वो डार्कर होते हैं, डार्कर एरो एरोसोल्स होते हैं। कुछ मैंने कहा वो होते हैं ब्राइट और क्या होते हैं? ट्रांसलूकेंट होते हैं। ट्रांसलूकेंट वो होते हैं जो लाइट को इजीली पास कर देते हैं, रिफ्लेक्ट कर देते हैं। और दूसरे कुछ होते हैं डार्कर एरोसोल्स होते हैं। अब ये दो तरह के एरोसोल्स होते हैं। अब हमारी जो ज़मीन है, हमारी ज़मीन को हर तरफ से एनर्जी मिल रही है, डिफरेंट डायरेक्शन से एनर्जी मिल रही है। ये एनर्जी आ कहाँ से रही है इसके पास? वो आ रही है हमारे पास सन से, इसको एनर्जी मिल रही है। अब हमें पता है हमारी जो अर्थ है इसमें जगह जगह पे हमने कहा कुछ एरोसोल्स हैं, ठीक है। ये जो एरोसोल्स हैं कुछ हमने कहा ब्राइट हैं और कुछ जो है वो हमारे पास डार्कर हैं। जो ब्राइटर वाले होंगे, ब्राइट होंगे, ब्राइट कलर के और ट्रांसलूकेंट होंगे, ये क्या करेंगे, ये लाइट को रिफ्लेक्ट करेंगे their radiation in all direction and back toward space, light को, ठीक है। मतलब ये लाइट को आएंगे, लाइट यहाँ पे इनके पास आएगी क्योंकि ट्रांसलूकेंट है, तो ये इसको हर डायरेक्शन में कह लें कि पास आउट कर देगा। ईजीली नॉर्मल एटमॉस्फेयर रहेगा, क्लाइमेट चेंज इतना नहीं होगा, मतलब कह लें कि अच्छा रहेगा। अब जो डार्कर एरोसोल होंगे, डार्कर एरोसोल्स क्या करते हैं, ये इसको अपने लाइट, अब ये हमने ब्राइट की बात की कि वो क्या करेंगे, लाइट को, लाइट आएगी उनके पास, जब लाइट आएगी तो वो उसको क्या करेंगे, हर तरफ रिफ्लेक्ट कर देंगे, फैला देंगे इन आल डायरेक्शंस में, और कुछ जो है वो वापस भी जाएगी लाइट, ठीक है। जैसे इधर आई कुछ वापस भी चली जाएगी, क्योंकि हमें पता है जो सनलाइट से रोशनी आ रही होती है कुछ अपनी चीज़ों से फाइन पार्टिकल से टकरा के वापस चली जाती है, बट कुछ जो होती है वो अर्थ तक पहुंच जाती है। बट अर्थ तक कब पहुंचेगी, जब ये एरोसोल्स ब्राइट होंगे और ट्रांसलूकेंट होंगे। दूसरी हमने बात की डार्कर की। डार्कर एरोसोल जो होंगे वो क्या होते हैं, वो बहुत सारी लाइट को खुद ही अब्जॉर्ब कर लेते हैं। जो डार्कर वाले होंगे वो लाइट को अब्जॉर्ब कर लेते हैं, जिसकी वजह से उस हिस्से का, या कह लें कि ये अब जो था एक ये अर्थ हमने कहा, ये हमने कहा लाइट वाला था और ये हमारे पास ब्राइट वाला था। लाइट वाले ने क्या किया, रोशनी को हर तरफ आल डायरेक्शंस में फैला दिया। जो ब्राइट वाला, सॉरी डार्क वाला होता है, ये डार्क करना था, जो डार्क वाला होता है ये खुद ही क्या करता है, लाइट को अब्जॉर्ब कर लेता है। जब इतने से हिस्से पे लाइट रहेगी, ज़्यादा सारी लाइट इसी हिस्से पे पड़ेगी, तो इसका टेम्परेचर जो होगा वो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा, ठीक है। जब इसका टेम्परेचर हाई हो जाएगा हमें पता है, और जो दूसरी तरफ इसका लाइट पोर्शन है, लाइट पोर्शन का टेम्परेचर क्या रहेगा, कूलर रहेगा, और इसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा, बहुत ज़्यादा कह लें कि टेम्परेचर बढ़ जाएगा। अब हमें पता है कि जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा। जब हमारे पास टेम्परेचर बढ़ता है तो जो हमारे पास आइस के पड़े हुए हैं, वोल्केन्स पड़े हुए हैं, वो पड़े हुए हैं, ग्लेशियर्स ग्लेशियर जो होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो एटमॉस्फेयर है वो टोटली चेंज हो जाता है। हमारे जो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जब ग्लेश उसकी वजह से फ्लड्स का ख़तरा हो जाता है, बहुत बढ़ जाता है, सैलाब आने लगते हैं। उसके बाद जब ज़मीन पे पानी बहुत ज़्यादा अमाउंट में हो जाता है तो क्या होता है, उसकी वजह से रेन बारिश बारिश आने की वजह बनती है, बहुत ज़्यादा बारिशें होने लगती हैं, ठीक है? ये सब की सब की कब होगा जब टेम्परेचर ज़मीन का हाई होगा और हाई कब होगा जब हमारे पास जो एरोसोल्स हैं वो डार्कर एरोसोल्स होंगे, ठीक है? क्योंकि वो लाइट को अब्जॉर्ब कर लेते हैं, इस वजह से उस पोर्शन का जो कह लें, उस पोर्शन का जो टेम्परेचर होगा वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा। अब हमें पता है वो कौन कौन से एरोसोल्स हैं, अब लाइट कौन से हैं और डार्क कौन से हैं। तो जो सल्फेट है और सल्फेट सल्फेट है हमारे पास, उसके अलावा नाइट्रेट है, ये लाइटर हैं, लाइटर एरोसोल्स हैं, मतलब ये कूलिंग इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, नॉर्मल मॉडरेट सा रखते हैं टेम्परेचर। लेकिन उसकी निस्बत जो ब्लैक कार्बन है, ब्लैक कार्बन ये सबसे ज़्यादा वार्म करता है एटमॉस्फेयर को, ठीक है। इसकी वजह से एटमॉस्फेयर का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा राइज़ कर जाता है। यहाँ तक हमारा आज का lecture था। पहले सबसे पहले हमने एरोसोल्स को डिफ़ाइन करना है कि वो क्या होता है, फिर उसके टू टाइप्स को पढ़ना है, फिर उसके बाद हमने उसके इफ़ेक्ट्स पढ़ने हैं ऑन ह्यूमन हेल्थ, फिर पोल्यूशन कौन कौन सी थी, एयर पोल्यूशन जिसकी वजह से वो एरोसोल्स जो हमने पढ़े हैं डिफरेंट के फोटोकेमिकल एरोसोल, लंदन स्मोग, ये सब इसी के इफ़ेक्ट में आता है। उसके बाद हमने पढ़ा कि जो क्लाइमेट के ऊपर इसका एटमॉस्फेरिक के ऊपर एटमॉस्फेरिक इफ़ेक्ट होता है, क्लाइमेट इफ़ेक्टेड होते हैं बाय एटमॉस्फेरिक एरोसोल्स, वो वो हमने रीड किया। यहाँ तक हमारा lecture जो था वो आज का एंड होता है। इसके अलावा अगर किसी को कोई क्वेश्चन, कोई प्रॉब्लम, इशू होगा तो please tell me in comment section. Thank you so much.